नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे क्लच के बारे में। क्लच एक मैकेनिकल डिवाइस होता है। क्लच का काम होता है इंजन शाफ्ट और ट्रांसमिशन शाफ्ट को प्रॉपर तरीके से इंगेज करना और डिसइंगेज करने का कार्य इसका रहता है। और जो क्लच का पूरी जो अरेंजमेंट होती है, वह फ्लाई व्हील, प्रेशर प्लेट और जो क्लच प्लेट या क्लच डिस्क होती है, इनसे मिलकर वो बनी होती है। अगर हम लोकेशन की बात करते हैं कि व्हीकल में क्लच कहाँ पर लगा होता है तो यह इंजन और ट्रांसमिशन जो हमारा गियर बॉक्स होता है, उसके बीच में क्लच की अरेंजमेंट होती है। अब बात करते हैं कि क्लच इंगेज कब होता है और डिसइंगेज किस कंडीशन में रहता है। तो सबसे पहले बात करते हैं क्लच की इंगेजमेंट की। क्लच इंगेज होता है जब हमें पावर को फ्लो करना होता है। पावर जो इंजन पावर होती है वो फ्लो करती है हमारे इंजन से लेकर रियर व्हील तक फ्लो करती है, ट्रांसमिशन सिस्टम से होती हुई वो जाती है और तब जाकर हमारा जो व्हीकल है वो मूव करता है। और जब क्लच डिसइंगेज होता है उस दौरान पावर व्हीकल के रियर व्हील तक ट्रांसमिट नहीं होती, व्हीकल हमारा स्टेशनरी रहता है, जबकि जो इंजन है वो रनिंग कंडीशन में रहता है। फिर से आप ध्यान से सुने कि क्लच कब कब डिसइंगेज होता है। इंजन की स्टार्टिंग के समय, एक गियर के दूसरे गियर में शिफ्टिंग के दौरान, या फिर जब व्हीकल को हम स्टॉप करते हैं उस दौरान, और व्हीकल की आइडलिंग के दौरान जो क्लच है वो डिसइंगेज रहता है। और व्हीकल को मूव करते समय या व्हीकल को मूविंग कंडीशन में रखने के दौरान क्लच इंगेज रहता है। अब बात करते हैं कि जब हम क्लच पेडल को डाउन करते हैं, क्लच पेडल को डीप्रेस किया जाता है, पेडल को डाउन किया जाता है, तो उस दौरान क्या होगा, जो फ्लाई व्हील है, क्लच डिस्क है और जो प्रेशर प्लेट है, ये तीनों डिसइंगेज हो, हो जाती हैं, जिससे पावर फ्लो इंटरप्ट हो जाता है, पावर फ्लो नहीं करती। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं ये वो कंडीशन होती है जब क्लच हमारा डिसएंगेज होता है। जब क्लच पेडल को रिलीज़ किया जाता है उस दौरान क्लच पेडल अप होता है। वो, वो ऐसी कंडीशन है जब फ्लाई व्हील, क्लच डिस्क और प्रेशर प्लेट ये इंगेज हो जाती हैं और जो क्लच है वो ट्रांसमिट करता है पावर को इंजन से लेके ट्रांसमिशन जो होता है वहाँ ट्रांसमिशन सिस्टम के थ्रू रियर व्हील तक पावर को ट्रांसमिट किया जाता है। तो इस प्रकार से जो क्लच है इसमें वर्किंग होती है। अब बात करते हैं कि जो प्रेशर प्लेट होती है और जो फ्लाई व्हील होता है, ये जो इंजन की जो क्रैंक शाफ्ट होती है वहाँ तक ये बोल्टेड होते हैं और फ्रिक्शन फ्लाई व्हील और प्रेशर प्लेट ये इंजन स्पीड पर रोटेट करते हैं। जबकि जो क्लच डिस्क होती है, यह जो ट्रांसमिशन शाफ्ट होती है, ट्रांसमिशन की इनपुट शाफ्ट है, इसके साथ ये अटैच होता है, जो एक प्रकार से सप्लाइंड होता है और ट्रांसमिशन स्पीड पर यह रोटेट करता है। उसके बाद अगर हम बात करें कि जैसा हमने आपको बताया था कि जब क्लच पेडल अप होता है या क्लच पेडल जो रिलीज़ हो जाता है तो उस दौरान क्या है कि जो प्रेशर प्लेट है वो क्लच डिस्क के क्लोज आ, आ जाती है और क्लैंप करती है डिस्क को प्रेशर प्लेट और फ्लाईव्हील के बीच में। और अगर हमारी जो ट्रांसमिशन है वो गियर में होती है तो उस दौरान क्या है कि व्हील ड्राइव होंगे। जब हमारा क्लच डिस्क टर्न करेगा तभी व्हील हमारा मूव करेगा। तो उसके बाद जो क्लच होता है, इसमें अगर हम बात करें कंपोनेंट्स की, इसमें ड्राइविंग मेंबर होते हैं, ड्रिवन मेंबर होते हैं और इसमें ऑपरेटिंग मेंबर होते हैं। जो हमने बात की फ्लाई व्हील की, प्रेशर प्लेट की, या जो प्रेशर स्प्रिंग इसमें लगे होते हैं, या फिर जो रिलीजिंग लीवर होते हैं, वो इसमें ड्राइविंग मेंबर की तरह कार्य करते हैं। और जो इसमें क्लच डिस्क, जिसे हम क्लच प्लेट भी बोल देते हैं, फ्रिक्शन प्लेट या फ्रिक्शन डिस्क भी बोल देते हैं, वो इसमें ड्रिवन मेंबर होता है। अगर ऑपरेटिंग मेंबर की बात करते हैं तो इसमें जो फुट पेडल की जो लिंकेज होती है, रिलीज़ और थ्रू आउट बीयरिंग होती है, और इसमें रिलीज़ लीवर और जो स्प्रिंग होते हैं वो इसमें एज ए ऑपरेटिंग मेंबर की तरह कार्य करते हैं। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में जाना कि क्लच होता क्या है, इसकी लोकेशन क्या होती है और कैसे जो क्लच है वो इंगेज होता है और कैसे डिसंगेज होता है। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लच के इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या हैं, क्लच के रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, क्लच का जो प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन क्या है, टाइप्स ऑफ क्लच के बारे में विस्तार पूर्वक डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।